हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? होप आप सभी अच्छे होंगे। कभी-कभी ऐसा होता है ना कि आज हमारे घर में कुछ भी सब्जी नहीं है, तो फिर ऐसे में हमें क्या बनाना चाहिए। चलिए आज मैं आप सभी को बहुत ही इजी, सिंपल और बहुत जल्दी से बन जाने वाली रेसिपी बताऊंगी। इसे आप सुबह शाम कभी भी बना सकते हैं, नाश्ते में भी अगर पराठे बना रहे हैं तो भी बना सकते हैं। बहुत ही जल्दी बन जाती है और मेरे ही जैसे बहुत सी हाउसवाइफ की यही प्रॉब्लम होगी कि आज सब्जी नहीं है क्या बनाऊं, तो बस इस वाली रेसिपी को आप फॉलो कीजिए और बहुत अच्छे से ये रेसिपी बनकर तैयार होगी। तो अब जल्दी से इसे बनाना स्टार्ट कर लेते हैं। यहाँ मैंने ले लिए हैं प्याज। तो आप बड़े प्याज या छोटी साइज़ के प्याज, किसी भी साइज़ के प्याज यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। प्याज उग भी रहे थे और थोड़े टाइम में ये ख़राब भी हो जाते तो इनको भी हमें यूज़ करना ही था। तो बस मैंने सोचा कि अब जल्दी से मैं क्या बनाऊँ, तो मैंने प्याज की प्याज मलाई की सब्ज़ी बनाई। मलाई प्याज बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में ये सब्ज़ी, और बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल में ये सब्ज़ी बनती है और टेस्ट भी सेम वैसा ही आता है और सबको बहुत पसंद आएगी घर में। अगर आप इसको बनाकर खिलाएंगे, कभी गेस्ट आ जाए तो भी आप इसको बनाकर खिला सकते हैं। यहाँ पर देखिए दर्शिल आ गया है मेरे पास और अब उसको नीचे बैठना नहीं है, उसके लिए भी खाना बन रहा है। यहाँ पर दलिया बना रही हूँ। तो बस अब मेरे को इसका भी सेटअप ऊपर ही करना पड़ेगा साइड में। इसको एक बार सेट करके उसके बाद हम रेसिपी स्टार्ट करेंगे। बच्चों के साथ cooking करना थोड़ा सा डिफ़िकल्ट होता है, लेकिन थोड़ा इंटरेस्टिंग भी होता है। बच्चों के साथ खेलते भी जाते हैं और हमारा काम भी हो जाता है। पर बीच-बीच में परेशान करते हैं तो उनको किचन के सामान देने पड़ते हैं, क्योंकि खिलौने से तो वो खेलते नहीं हैं, उनको पसंद नहीं आते खिलौने तो। तो किचन के बस सामान उनको देते जाते हैं, उनका ध्यान रखते जाते हैं और खाना भी बन जाता है। तो यहाँ पर मैंने प्याज को अच्छे से कट कर लिया है, ऊपर से छिलका सारा निकाल लिया है। अब आप चाहें तो प्याज को वॉश भी कर सकते हैं। यहाँ पर आप प्याज अपने मेंबर के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने छोटे-छोटे प्याज थे तो कम से कम आठ दस प्याज लिए, क्योंकि प्याज को काटते और जब भूनते तो वो कम हो जाते हैं, तो उसी हिसाब से आपको प्याज लेने हैं। तो अब हमें प्याज को किस तरह से काटना है वो बताती हूँ। हमको प्याज लंबे-लंबे काटने हैं, जिनको बोलते हैं लच्छेदार प्याज, ताकि ये एक-एक अलग हो जाए तेल में जाते ही। तो इस तरह से आपको प्याज कट कर लेने हैं और आपको यहाँ पर ध्यान रखना है प्याज बारीक नहीं करने हैं, बारीक कट नहीं करने हैं। अगर बड़ा प्याज भी ले रहे हैं तो आप उनके लच्छे बड़े ही रखें। और यहाँ पर मैंने एक हरी मिर्च ले ली है और साथ ही कुछ लहसुन की कलियाँ, जिनको हमें कूटना नहीं है, इनको भी हमें बारीक बारीक कट कर लेना है। कट करते हैं जब ये सब्जी के अंदर अच्छे से फ्राई हुई मुंह में आती है ना, बहुत अच्छी लगती है।
और कूटने के बाद इसका जो टेस्ट होता है वो थोड़ा कम हो जाता है सब्ज़ी में। तो यहाँ पर इस तरह से आपको कट कर लेना है। यहाँ पर मैंने रख दी है मिट्टी की कढ़ाई। आप चाहे तो लोहे की, स्टील की, नॉन स्टिक किसी में भी बना सकते हैं। यहाँ मेरा मन कर रहा था कि आज मैं इसी में बनाऊँ, तो बस यहाँ मैंने थोड़ा सा तेल ले लिया है। तेल को हमें अच्छे से गर्म होने देना है और जैसे ही तेल गर्म होता है इसके अंदर राई चटकने के लिए डाल देंगे। साथ ही एक तेज़पत्ता, दो काली मिर्च, दो लौंग, थोड़ी सी सौंफ, इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है, इसके अंदर ऐड कर लेंगे और उसके साथ ही डाल देंगे यहाँ पर जीरा। ये सभी मसाले को हमें अच्छे से चटकने देना है। मसाले अच्छी तरह चटक जाए तो उसके बाद में हरी मिर्च और लहसुन को सिर्फ 10 सेकंड तक हमें भूनना है, ज़्यादा इनको ब्राउनिश नहीं होने देना है। और बस ये जैसे ही 10 सेकंड होते हैं इसमें आप जल्दी से प्याज ऐड कर लीजिए। प्याज डालने के बाद इस टाइम पर अब हमारे गैस की जो फ्लेम है वो हाई रहेगी। हाई फ्लेम पर प्याज पकेंगे तो दो से तीन मिनट तक हाई फ्लेम पर प्याज को भूनना है। उसके बाद में आप गैस की फ्लेम को लो कर दीजिए और इनको अच्छे से पकने देंगे दो से तीन मिनट तक। उसके बाद में यहाँ पर हमें मसाले ऐड करने हैं, बेसिक मसाले जैसे हल्दी, धनिया, लाल मिर्च पाउडर। तो यहाँ पर मैंने थोड़ी सी सादी लाल मिर्च पाउडर और एक चम्मच यहाँ पर कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाली है, जिससे कि कलर अच्छा आ जाएगा और तीखी नहीं होगी सब्जी। नमक डाल दिया है टेस्ट के अकॉर्डिंग और इन सभी मसालों को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। साथ ही में हम यहाँ पर ऐड करेंगे थोड़ा सा पानी ताकि मसाले अच्छी तरह से पक जाए और प्याज के अंदर अच्छे से घुल मिल जाए। तो चलिए मसाला पकता है जितने इनको हम छोड़ देते हैं एकदम मीडियम फ्लेम करके इनको पकने देते हैं हम। जैसे ही तेल सेपरेट हो जाता है, देखिए यहाँ पर तेल छूट गया है, तो अब मैं यहाँ पर निकाल लेती हूँ अपनी क्रीम मलाई, जो कि हम डेली निकालते हैं दूध में से। तो यही वाली क्रीम आपको डालनी है। यहाँ पर मसाला अच्छी तरह से पक गया है। अब इसके अंदर मैं दो चम्मच भर के मलाई डालूँगी। तो आपको जितनी मलाई पसंद है, अगर ज़्यादा पसंद है, अगर आप इसकी ग्रेवी बहुत ज़्यादा करना चाहते हैं तो मलाई की क्वांटिटी आप बढ़ा सकते हैं। यहाँ पर मैंने दो चम्मच भर के मलाई डाली है, तो ये वैसे इस सब्ज़ी में इनफ है। अगर आपको और भी ज़्यादा पसंद है तो आप इसमें मलाई बहुत ज़्यादा ऐड कर सकते हैं, इसके टेस्ट में कोई कमी नहीं आएगी। तो ये देखिए अच्छे से मलाई मिक्स हो गई है और सब्ज़ी का कलर भी बहुत अच्छा लग रहा है और अच्छा सा हो गया है सब्ज़ी का कलर भी।
एक बार फिर से सब्ज़ी में उबाल आने लगा है और अब बारी है इसके अंदर डालने की कसूरी मेथी, जो कि इस सब्ज़ी में चार चाँद लगा देती है। बहुत ही अच्छी लगती है कसूरी मेथी डालने के बाद ये सब्ज़ी। इसका टेस्ट बिना कसूरी मेथी के आता ही नहीं है। तो कसूरी मेथी आप ज़रूर डालें और साथ ही दो चार दाने शक्कर के, ताकि इसका टेस्ट इन्हेंस हो जाए, सब्ज़ी का टेस्ट थोड़ा सा बढ़ जाए। बहुत ही अच्छी लगती है। ज़्यादा मीठा नहीं करना है आपको, सिर्फ दो चार दाने डालें। सब्जी को एक मिनट तक हम इसी तरह पकाते रहेंगे। और यहाँ अब देखिए सब्जी हो गई है बिल्कुल रेडी। दिखने में कितनी अच्छी दिख रही है ये सब्जी और उतनी ही खाने में भी स्वादिष्ट बनेगी। आप इस रेसिपी को कब ट्राई कर रहे हैं, कैसे कर रहे हैं, इसमें और कुछ क्या नया कर रहे हैं, मुझे ज़रूर बताएं कमेंट करके। मेरी और भी नई नई वीडियोस देखने के लिए आप मेरे चैनल को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें और साथ ही नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, जय श्री कृष्णा।